Hey everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम blouse का back neck design बनाने वाले हैं। ये बैक पार्ट है, मैंने कटिंग कर ली है। नीचे से मैंने इसको फिनिशिंग के साथ ऐसे पलट लिया हुकाई की पट्टी भी मैंने लगा ली है। जो ये डिज़ाइन बनाने वाले हैं, ये बोट नेक के अकॉर्डिंग डिज़ाइन है। तो देखिए, हम इसका तीरा देखते हैं पहले कि हमने इसका तीरा कितना रखा हुआ है। इसका जो तीरा रखा हुआ है, वो हमने साढ़े सात इंच रखा हुआ है। साढ़े सात इंच ही हमने इसके आर्म होल रखे हुए हैं, क्योंकि बैक नेक के अकॉर्डिंग है। ये मैंने पेस्टिंग ली है, अब हम इस पर नेक की कटिंग करेंगे। पेस्टिंग ले ली है मैंने। जो इसकी डीप रखेंगे गले की, वो हम ग्यारह इंच रखेंगे, साढ़े दस हमारा गला तैयार हो जाएगा। देखिए, ग्यारह इंच पे मैंने मार्क कर लिया। ये नॉन पैडेड blouse है। अगर आप पैडेड blouse पे ये डिज़ाइन बनाते हैं तो आप जितनी लेंथ हो उससे एक इंच कम भी नेक रख सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ से साढ़े तीन इंच जो गले की जो चौड़ाई है वो साढ़े तीन इंच रखेंगे। उसके बाद हम यहाँ से भी साढ़े चार इंच पे निशान मार्क लगाएँगे और ऐसे साढ़े तीन इंच का बॉक्स बनाएँगे। देखिए मैंने बॉक्स बना लिया है, साढ़े तीन इंच मैंने इसकी चौड़ाई रखी है, लंबाई मैंने चार इंच रखी है। यहाँ से मैं ऐसे राउंड शेप दूँगी। ये हमारा ऊपर वाला पार्ट तैयार हो गया। इसी के अटैच में ही हम अब नीचे का पार्ट तैयार करेंगे। हमारा जो नीचे वाला हिस्सा है वो सात इंच है, तो हम यहाँ पे चार इंच का ऐसे मार्क करेंगे और हम ऐसे साढ़े पाँच इंच पे ऐसे इतना डीप रखेंगे और ऐसे मार्क करेंगे। देखिए यहाँ से, और ये चार इंच पे हमने मार्क किया, इसको ऐसे मिलाएंगे और इसको ऐसे मार्क करके दिखाती हूँ। देखिए इस तरह से मैंने इसको मार्क कर लिया। अगर आप चाहो तो यहाँ से ऐसे राउंड शेप भी दे सकते हो, राउंड शेप, और फिर ऐसे जैसा आप इसको ड्रॉ करना चाहते हो। मैं इसको इसी तरह से बना बना रही हूँ। अब मैं यहाँ से हाफ हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए इसकी कटिंग कर लूँगी। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना गाइस, क्योंकि फिर छोटी छोटी ट्रिक्स छूट जाती है और आप बाद में पूछते हो कमेंट करके कि आपने ये चीज़ क्लियर नहीं की। तो मैं वीडियो में हर चीज़ क्लियर करूँगी आपको, तो इसलिए वीडियो के लास्ट तक बने रहें। देखिए मैंने ये हाफ हाफ इंच का ऐसे मार्क कर लिया। अब मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। मैंने बाहर की कटिंग कर ली है, अब अंदर से कटिंग करती हूँ। वही हाफ इंच का ऐसे मार्जिन, ताकि हमारा नेक कितना खुल रहा है वो हमें पता रहे। और जो ये मार्क किया हुआ है इस पर कटिंग कर लूँगी। देखिए गाइस, मैंने ये नीचे से ऐसे कटिंग कर लिया है। जो ये वाला पार्ट है ये कैसे कट करना है, इसको हम यहाँ से ऐसे लेके जाएंगे और जो ये ऊपर वाला है ऐसे इसको इतना, जैसे ये चोंच बन गई ऐसे, देखिए इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। देखिए, ये ओपन होने के बाद ऐसा neck design हो गया। अब मैं इसको यहाँ से यहाँ से और यहाँ से कट कर दूँगी क्योंकि हमारा बैक पार्ट ओपन है। ओपन साइड बना रहे हैं हम, वो बैक पार्ट पे ऐसे मैं इसको कट कर दूँगी और पेस्ट कर लूँगी। देखिए, मैंने पेस्ट कर लिया है और जो बैक पार्ट के दोनों पार्ट है वो भी रेडी है, हुकाई की पट्टी लग के। अब उसके बाद हम ऐसे यहाँ पे नेक को रखेंगे, बिल्कुल अच्छे से सेट करेंगे। और देखिए ये वाला पार्ट है, ये हमेशा यहाँ पे पेस्टिंग करता है। मैं मैं इतना कपड़ा एक्स्ट्रा रखती हूँ ताकि जब हम यहाँ पे आएँ तो ऐसे इसको फिनिशिंग के साथ अंदर की तरफ फोल्ड करें और ये फिनिशिंग से पलटा जाए। मैंने बाकी की वीडियो में भी बताया आपको, पर मैं अभी भी बता रही हूँ आपको, जिससे ये बहुत आसानी से पलटा जाता है। मैं आपको मशीन पे दिखाती हूँ। देखिए मैं ऐसे सिलाई लगा रही हूँ, मैंने गले को सेट कर लिया। अब जो ये वाला पॉइंट है, ये जो नोक वाला पॉइंट है, ये नोक अच्छे से निकल जाए इसके लिए मैं ये डो, डोरी का यूज़ करूँगी। ये डोरी है, मैं इसको गुम अभी डाल देती हूँ, यहाँ पे अंदर की साइड से डालेंगे तो ये बिल्कुल गुम हो जाएगी। मैं दिखाती हूँ आपको। देखिए मैं यहाँ तक सिलाई लगाते हुए लेके आऊँगी। फिर जो ये वाला कोना है, ये वाला कोना है जो, इसको हम इस तरफ से ऐसे रखेंगे और जो ये वाली चीज़ है यहाँ तक निकाल के हम यहाँ तक रखेंगे। देखिए इसके बिल्कुल चोच के बिल्कुल यहाँ पे ऐसे। देखिए मैंने आपको काफ़ी क्लोज दिखाने की कोशिश की है। देखिए बिल्कुल इस चोच के ऊपर, और यहाँ से हम दो बार सिलाई लगाएंगे। देखिए अभी मैं दिखाती हूँ आपको। यहाँ पे मैं ऐसे बैक सिलाई कर दूँगी, दो बार बैक सिलाई कर दूँगी मैं यहाँ से, और फिर उसके बाद नॉर्मली सिलाई लगा के कंप्लीट कर लूँगी। इस डोरी को ऐसे रखेंगे। देखिए मैं इस वाले पॉइंट पे आ गई, तो ये वाला एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड कर दूँगी। अगर ये कपड़ा आपको लग रहा है कि ज़्यादा बड़ा है तो आप कट कर लें। मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लिया है और ऐसे यहाँ से हम पक्का कर देंगे दो बार। हाफ हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। देखिए मैंने इस तरह से हाफ हाफ इंच कटिंग करके ऐसे नोचेस भी लगा लिए, ऐसे कॉर्नर पे भी दोनों पार्ट मैंने ऐसे रेडी कर लिया। अब देखिए जो ये वाला हिस्सा है, हम ऐसे गले को पलटेंगे अब तो इस वाले हिस्से को ऐसे खींचेंगे। देखिए कितनी अच्छे से फिनिशिंग के साथ नोक निकल गई। अगर आप ये डोरी नहीं लगाना चाहते हो और अगर आपकी नोक नहीं निकलती है तो आप यहाँ पे धागा लगा सकते हो, ताकि धागे से भी अच्छे से आप इसको ऐसे खींच के नोक निकाल सको। वैसे मैंने एक दो अपनी वीडियो में नोक निकालने का तरीका भी बताया हुआ है, आप वहाँ से भी जाकर चेक कर सकते हैं। देखिए अब मैंने इस गले को ऐसे पलट लिया है और अब मैं यहाँ पे फॉल सीम लगाऊंगी। ऐसे ये वाली चीज़ अंदर की तरफ करके इनर वाले कपड़े पे ऐसे सारे पे सिलाई लगा के कंप्लीट कर लूँगी। देखिए ये मैंने फॉल सीम लगा ली है। कुछ हिस्से पे नहीं लग पाती इस चोच की वजह से, तो यहाँ से यहाँ पे सिलाई उतार लेते हैं ऐसे, और फिर हम यहाँ से दोबारा से यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। फॉल सीम लगाने से क्या होता है कि बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। ऐसे देखिए, और जो भी काम करे फिनिशिंग से करे तो बड़ा ही अच्छा लगता है। देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आ गई फॉल सीम लगाने से ही, और ये हमारा नेक तैयार हो गया। देखिए हमारा बैक नेक बिल्कुल रेडी है। देखिए मैं दिखाती हूँ आपको कितना प्यारा लग रहा है। अगर आप इसे डीप करना चाहते हो यहाँ से भी, तो आप पैडेड blouse में ही करें स्पेशली ये, अदरवाइज़ ब्रा की जो स्टेप है वो दिखाई देगी। ये यहाँ से हम डीप कर सकते हैं जितना डीप चाहें, और हम यहाँ से भी काफ़ी डीप कर सकते हैं यहाँ तक जितना हमें ठीक लगे यहाँ तक हम डीप कर सकते हैं। और हमारा blouse का बैक नेक रेडी है। अगर आप अगर आप फ्रंट में डीप बनाना चाहते हैं और बैक में बैक बैक जो पार्ट है वो बोट नेक के अकॉर्डिंग है, तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना बना दूंगी। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसमें मैं बोट शेप ही बनाऊंगी फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी बोट शेप के अकॉर्डिंग ही है। तो मैं सेम साढ़े चार इंच का साढ़े तीन चौड़ाई और साढ़े चार गहराई मैं फ्रंट पार्ट की रखूँगी। अगर आपको लगता है कि उस वीडियो की ज़रूरत है, या तो बैक डीप हो और फ्रंट बोट नेक के अकॉर्डिंग हो, अगर फ्रंट डीप हो और जो बैक पार्ट है वो बोट नेक बोट नेक के अकॉर्डिंग हो, तो मुझे ज़रूर बताना, मैं उस पर एक वीडियो ज़रूर बनाऊँगी। ठीक है, bye friends, thanks for your time.